आज के वीडियो में हम समझेंगे कि दादा अपने पोते को जमीन कैसे दे सकते हैं, अर्थात दादा जो है अपने जीवन काल में अपनी संपत्ति जो है वह पोते के नाम पर किस प्रकार से करवा सकते हैं। तो आज के वीडियो में चार तरीके ऐसे समझेंगे जिसमें आसानी से कोई भी दादा अपने पोते के नाम पर अपनी संपत्ति करवा सकते हैं और वह भी कम से कम खर्च में। आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और इस वीडियो को फटाफट लाइक कर दीजिए, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आपको मिलती है सरल और आसान भाषा में कानून की नई नई जानकारी। तो आइए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने तीन काल्पनिक नाम लिए हैं, एक धन्नालाल है, एक रामलाल है और एक महेश है। धन्नालाल का बेटा रामलाल है और रामलाल का बेटा महेश है, अर्थात महेश जो है इसके धन्नालाल जो है ये दादा है, ठीक है। और धन्नालाल जी के नाम पर यहाँ पर यह बारह बीघा जमीन है। अब बारह बीघा जमीन अगर मान लिया जाए कि पैतृक संपत्ति है तो इस स्थिति में ये धन्नालाल जो है ये इस संपत्ति को महेश के नाम पर किस प्रकार से करवा सकते हैं और कितनी करवा सकते हैं, या फिर अगर यह संपत्ति जो है ये स्वअर्जित संपत्ति है तो ऐसी स्थिति में ये धन्नालाल जो है ये महेश के नाम पर कितनी संपत्ति करवा सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला हम तरीका समझ लेते हैं कि ये धन्नालाल जो है ये अपनी संपत्ति अपने जीवन काल में इस महेश के नाम पर किस प्रकार से करवा सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला तरीका जो है वह है वसीयत। मान लीजिए कि यह संपत्ति जो है यह अगर इस धन्नालाल की जो है यह स्वअर्जित संपत्ति है, अर्थात इनके स्वयं की आय से प्राप्त की गई संपत्ति है, अर्थात इनने स्वयं ने इसको खरीदा है, तो ऐसी स्थिति में ये धन्नालाल जो है इस संपत्ति की वसीयत इस महेश को कर सकते हैं। अब वसीयत कितने प्रकार की होती है उसको भी हम समझ लेते हैं। तो देखिए, वसीयत होती है, एक मौखिक वसीयत होती है, एक सादे पेपर पर लिखित वसीयत होती है, और एक जो होती है वह नोटराइज्ड वसीयत होती है, और एक और होती है वह होती है उपपंजक अर्थात सब रजिस्ट्रार के वहां पर रजिस्टर्ड वसीयत। तो रजिस्टर्ड वसीयत जो रहती है वह सबसे अच्छी वसीयत मानी जाती है, क्योंकि न्यायालय में उस वसीयत को सिद्ध करने का काम पड़ता है तो उपपंजक कार्यालय में की गई वसीयत को सिद्ध करने में थोड़ी आसानी रहती है। अगर दूसरी वसीयत भी है, चाहे वह नोटराइज्ड है, लिखित है, तो उसको भी अगर सिद्ध कर दिया जाए तो उसको भी न्यायालय के द्वारा माना जाता है, ठीक है। तो अब हम समझ लेते हैं कि जैसे किस प्रकार से ये धन्नालाल वसीयत करेगा और कब वह प्रॉपर्टी जो है इस महेश को प्राप्त होगी, ठीक है। तो जैसे ये धन्नालाल जो है इस जमीन के सरकारी कागज लेकर उपपंजक कार्यालय में जाता है और अपने साथ में दो गवाहों को ले जाता है और वहां पर जाकर इस अगर स्वअर्जित संपत्ति है तो इसकी संपूर्ण संपत्ति की इस महेश के नाम पर वसीयत कर देता है। तो ऐसी स्थिति में जब ये धन्नालाल जो है ये जीवित रहेंगे तब तक तो ये संपत्ति जो है इन धन्नालाल की रहेंगी। ये धन्नालाल इस संपत्ति को बेच भी सकते हैं, अन्य व्यक्ति के नाम से वसीयत भी कर सकते हैं, किसी को दान भी कर सकते हैं, या बंटवारे के माध्यम से किसी अन्य लोगों को भी दे सकते हैं, या फिर इस महेश के नाम पर जो वसीयत करवाई है उसको भी ये निरस्त अर्थात कैंसल करवा सकते हैं। लेकिन अगर इन्होंने, इन धन्नालाल ने अपने जीवन काल में जब यह वसीयत महेश के नाम पर कर दी है और इनकी मृत्यु से पूर्व ये इस वसीयत को कैंसल नहीं करवा पाए या इस जमीन को किसी को बेच नहीं पाए या इसको किसी भी रूप में अंतरित नहीं कर पाए या इसके किसी भाग को किसी भी रूप में अंतरित नहीं कर पाए, तो इन धन्नालाल की मृत्यु के बाद में इस महेश को उस वसीयत में लिखी गई प्रॉपर्टी अर्थात संपत्ति जो जमीन है वह प्राप्त होगी। अब उसको प्राप्त करने का क्या तरीका है उसके लिए मैंने अलग से वीडियो बना रखा है, आप चाहें तो उस वीडियो को देख सकते हैं। फिर भी मैं आपको संक्षिप्त में बता देता हूं कि यह महेश जो है यह सिविल न्यायालय में उस वसीयत को सिद्ध करने के लिए दावा लगाएगा और धन्नालाल की मृत्यु के बाद में जितने भी वारिस इस धन्नालाल के थे उन सबको उसमें पार्टी बनाया जाएगा। और अगर सिविल न्यायालय में महेश जो है यह वसीयत सिद्ध कर देता है तो इस धन्नालाल के द्वारा इस संपत्ति की जो वसीयत की थी वह संपत्ति इस महेश की हो जाएगी। ठीक है, अगर मान लिया जाए कि यह बारह बीघा जमीन जो है यह पैतृक है और ऐसी स्थिति में यह धन्नालाल जो है यह इसकी वसीयत करना चाहता है और धन्नालाल जब वसीयत करता है उस समय इस धन्नालाल के वारिसों में केवल ये दो लोग ही है, तो ऐसी स्थिति में इस संपत्ति के तीन हिस्से होंगे। एक हिस्सा इस धन्नालाल का रहेगा, दूसरा हिस्सा जो है इस रामलाल का रहेगा और तीसरा हिस्सा जो है वह इस महेश का रहेगा। बराबर बराबर इसमें से तीनों के हिस्से रहेंगे। तो ऐसी स्थिति में पैतृक संपत्ति होने की स्थिति में धन्नालाल जो है ये केवल अपने हिस्से की वसीयत इस महेश को कर सकता है। ठीक है, अब दूसरा तरीका हम समझ लेते हैं कि दूसरा कौन सा तरीका है जिसके माध्यम से कि दादा जो है वे पोते को अपनी ज़मीन नाम से करवा सकते हैं। ठीक है, तो जैसे कि हमने पहले समझा था कि अगर मान लिया जाए कि ये संपत्ति जो है यह इस धन्नालाल की स्वअर्जित संपत्ति है, तो धन्नालाल जो है ये दूसरा तरीका जो है वह है दान का। ठीक है, तो धन्नालाल जो है यह इस संपत्ति का दान पत्र जो है इस महेश के नाम पर करवा सकता है। अब दान पत्र कैसे होगा और उस दान पत्र के आधार पर वह जमीन जो है इस महेश को कब मिलेगी और किस प्रकार से इस महेश को कार्यवाही करनी पड़ेगी उसको भी हम समझ लेते हैं। देखिए, दूसरा तरीका जो है दान का, उसमें अगर मान लिया जाए कि यह धन्नालाल जो है यह इस महेश को यह संपत्ति दान देना चाहता है, तो इसके लिए इस धन्नालाल को क्या करना पड़ेगा कि इस जमीन के सरकारी पेपर निकालने पड़ेंगे और उसके बाद में इस धन्नालाल को उपपंजीयक कार्यालय अर्थात सब रजिस्ट्रार जाना पड़ेगा। यहाँ पर जाकर इस धन्नालाल को रजिस्टर्ड दान पत्र करवाना पड़ेगा। यहाँ पर विशेष बात यह है कि दान पत्र जो है वह रजिस्टर्ड ही मान्य है, उस पर दो गवाहों की साक्ष्य भी जरूरी है और उसमें धन्नालाल और महेश दोनों की उपस्थिति जरूरी है। वसीयत में दोनों लोगों की उपस्थिति जरूरी नहीं है, वहाँ पर केवल धन्नालाल की उपस्थिति जरूरी है और केवल दो गवाहों की उपस्थिति जरूरी है। लेकिन दान पत्र में धन्नालाल और महेश दोनों लोगों को उपस्थित होना पड़ेगा और दो गवाहों को उपस्थित होना पड़ेगा और उस दान पत्र को रजिस्ट्रार ऑफिस में अर्थात सब रजिस्ट्रार के वहाँ पर उप पंजीयक कार्यालय में रजिस्टर्ड करवाना जरूरी है। अब जैसे वह दान पत्र जो है वह रजिस्टर्ड हो जाता है तो उसके बाद में इस महेश को उस दान पत्र के आधार पर सिविल कोर्ट जाने की आवश्यकता नहीं है। अब इस महेश को क्या करना पड़ेगा कि सीधे सीधे यह तहसीलदार न्यायालय में या नायब तहसीलदार न्यायालय में जा सकता है। वहाँ पर जाकर यह महेश जो है मध्य प्रदेश भू राजस्व संहिता की धारा 109 और 110 के तहत यह आवेदन लगा सकता है और अपना नामांतरण अर्थात वह संपत्ति जो है, यह संपत्ति जो है यह अपने नाम पर करवा सकता है। अर्थात दान पत्र जो है, दान पत्र के माध्यम से अगर यह धन्नालाल जो है यह अपने पोते को यह ज़मीन देना चाहता है तो यह तत्काल इस महेश के नाम पर हो जाएगी। अर्थात जैसे दान पत्र निष्पादित होगा उसके बाद में नामांतरण की प्रक्रिया होगी और इस महेश के नाम पर यह दान पत्र के माध्यम से यह ज़मीन जो है यह हो जाएगी। ठीक है, अब देखिए अगर मान लिया जाए कि यह संपत्ति जो है यह बारह बीघा जो संपत्ति है, यह मान लिया जाए कि अगर पैतृक संपत्ति है तो ऐसी स्थिति में इसके तीन हिस्से होंगे और तीन हिस्से में से यह धन्नालाल जो है यह केवल चार बीघा ज़मीन जो है उसका दान पत्र उसी अनुसार जैसे हमने पहले समझा ऐसे ही इस महेश के नाम पर करवा सकता है और महेश जो है यह उस दान पत्र के आधार पर तहसीलदार महोदय के यहाँ पर आवेदन लगाकर अपना नामांतरण करवा सकता है। अब तीसरा तरीका हम समझ लेते हैं कि किस प्रकार से यह धन्नालाल जो है यह महेश के नाम पर अपनी संपत्ति करवा सकता है। ठीक है, तो देखिए तीसरा तरीका जो है वह यह है कि अगर यह पैतृक संपत्ति है, क्या है, यह पैतृक संपत्ति है, तो ऐसी स्थिति में यह धन्नालाल जो है ये क्या करेगा कि इसके सरकारी कागज निकालेगा और सरकारी कागज निकालकर कहाँ जाएगा, ये उपपंजीयक कार्यालय जाएगा और उपपंजीयक कार्यालय जाकर यह धन्नालाल और अपने सभी वारिसों के बीच में इस जमीन का बंटवारा करवा देगा। क्या करेगा, रजिस्टर्ड बंटवारा करवा देगा और उसमें यह लिख देगा कि इस ज़मीन में से ये चार बीघा ज़मीन जो है यह धन्नालाल को मिली है, इसमें से चार बीघा ज़मीन जो है ये इस रामलाल को मिली है और ये चार बीघा ज़मीन जो है यह इस महेश को मिली है। इस प्रकार से उपपंजीयक कार्यालय में जाकर अर्थात सब रजिस्ट्रार के वहाँ जाकर यह धन्नालाल जो है इस ज़मीन का रजिस्टर्ड बंटवारा करवा सकता है और उस रजिस्टर्ड बंटवारे के आधार पर तहसील न्यायालय में यह आवेदन पेश करेगा और तहसीलदार महोदय या नायब तहसीलदार महोदय के द्वारा उस रजिस्टर्ड बंटवारे के आधार पर यह ज़मीन जो है सभी के नाम पर अलग-अलग कर दी जाएगी और उसके बाद में सरकारी कागज में भी यह ज़मीन सभी के नाम पर दर्ज हो जाएगी। ठीक है, तो ये हुए तीन तरीके। अब होता है चौथा तरीका, उसको भी हम समझ लेते हैं। अब देखिए चौथा तरीका यह है कि यह धन्नालाल जो है अगर यह चाहता है कि इस ज़मीन को, इस ज़मीन को या इस ज़मीन के किसी भाग को यह इस महेश के नाम पर करवाना चाहता है, तो इसके लिए इस धन्नालाल को क्या करना पड़ेगा कि इस ज़मीन के सरकारी पेपर निकालने पड़ेंगे और सरकारी पेपर निकालने के बाद में इस धन्नालाल को क्या करना पड़ेगा कि इसको तहसीलदार न्यायालय में जाना होगा और वहाँ पर जाकर इस धन्नालाल को मध्य प्रदेश भू राजस्व संहिता की धारा एक सौ अठहत्तर क के तहत आवेदन पत्र पेश करना पड़ेगा, या फिर ये धन्नालाल जो है यह इस सर, इस ज़मीन के सरकारी कागज निकालकर सिविल न्यायालय भी जा सकता है और वहाँ से भी इस ज़मीन को बंटवारे के माध्यम से जो भी हिस्सा इस महेश का बनता है उस हिस्से को इस महेश को प्रदान कर सकता है। जैसे कि अगर ये संपत्ति जो है यह बारह बीघा है तो इसमें से चार बीघा जो है यह धन्नालाल रख लेगा, चार बीघा जो है वह रामलाल को दे देगा और चार बीघा जो है वह महेश को दे देगा। और उसके बाद में अगर यह धन्नालाल सिविल न्यायालय के माध्यम से बंटवारा करवाना चाहता है तो सिविल न्यायालय के माध्यम से भी इन लोगों में बंटवारा हो जाएगा। या फिर अगर यह धन्नालाल जो है यह तहसील न्यायालय के माध्यम से करवाना चाहता है तो मध्य प्रदेश भू राजस्व संहिता की धारा एक सौ अठहत्तर क के तहत तहसीलदार महोदय की न्यायालय से भी यह धन्नालाल जो है इस ज़मीन का बंटवारा कर इस ज़मीन को या इस ज़मीन के किसी भाग को इस महेश के नाम पर करवा सकता है। तो मैं विश्वास रखता हूं कि आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अधिक से अधिक लोगों तक इसको शेयर कर दीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।